Hello traders, welcome back to my channel Equity Star. Traders, आज की इस video में सबसे पहले हम लोग banknifty के एनालिसिस को देखेंगे। इसके बाद nifty एंड एक expiry जो FINNIFTY का होने वाला है उसको भी देखेंगे। अब बहुत लोग यहाँ पे कंफ्यूज होगा तो पहले मैं बता दूं, मंडे को मार्केट ऑफ है ड्यू टू फेस्टिवल, एक बकरीद है उस दिन जिसके कारण से मार्केट ऑफ है। उसके बाद ट्यूसडे को जैसे ही मार्केट ओपन होता है उस दिन आप लोग को FINNIFTY का expiry देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे सवाल आता है कि मैं बोलता हूँ कि मार्केट में बहुत बड़ा तूफान आने वाला है, ठीक है, आपने सुना भी होगा कहावत है कि तूफान से पहले की शांति। जो यहाँ पे शांति आपको दिख रहा है ये चीज़ें एक दिन से नहीं दिख रहा है, लगभग प्रीवियस कितने दिनों से एक वीक हो गया है। अब देख लो, मैं दिखा देता हूँ, लगभग सिक्स डेज सेवन डेज कम नहीं होता है गाइज। यहाँ पर देखो इस दिन से स्टार्ट हुआ, लगभग नाइन और एट से स्टार्ट हुआ है और कंटिन्यू देखो इस रेंज में आज लगभग सेवनटीन एटीन, मतलब सेवनटीन एटीन को अब मार्केट ओपन होगा, आज फोर्टीन है। आप देख लो कि कितना दिन से मार्केट इस रेंज में है और ना ही इसको अपसाइड ब्रेकआउट कर पा रहा है, ना ही इसको डाउन साइड कर पा रहा है। अब यहाँ से रिजल्ट क्या होगा किसी को नहीं पता, लेकिन मुझे ये पता है कि मार्केट में जो भी होगा इतना बड़ा होगा जो लोग आज तक सोचा भी नहीं होगा कि ऐसे भी हो सकता है क्या। इवन मैं यहाँ तक बोल सकता हूँ कि मैंने फोर ईयर से 2020 से मैं trading कर रहा हूँ, आज तक ऐसे केसेस मैंने आज तक नहीं देखे अपने लाइफ कैरियर में जब से मैंने trading स्टार्ट किया है। तो आप समझ लो कि मार्केट यहाँ पे कुछ ना कुछ एक अलग चीज़ें शो कर रहा है जो चीज़ें मार्केट को होना नहीं चाहिए था, और मार्केट में वॉल्यूम बिल्कुल भी अभी नहीं है। और अचानक से अगर इस ब्रेकआउट पे या फिर इस ब्रेकडाउन पे मार्केट आता है, यहाँ से एक बड़ा मोमेंटम स्टार्ट करता है, तो आप समझ लो कि अगर पैनिक सेलिंग आ जाता है तो गाइज मुझे लगता है कि फिर जो आपको इलेक्शन के रिजल्ट के दिन 4500 का मोमेंटम जो डाउन साइड का क्रैश हुआ था, अगर यहाँ पे 650 के नीचे जाता है तो मैं उसी टाइप का अगर 4500 नहीं तो लगभग लगभग 1000 या 2000 तो जरूर यहाँ पे मोमेंटम आपको क्रैश देखने को मिलेगा या फिर पैनिक सेलिंग यहाँ से देखने को मिलेगा। अब ये जरूरी नहीं है, मैं 100% श्योर नहीं है कोई डाउन साइड ही जाएगा। हो सकता है अगर यहाँ पे fifty thousand two hundred twenty, five, two hundred fifty इसके ऊपर अगर यहाँ पे सस्टेन कर जाता है तो गाइज फिर एक नया रिकॉर्ड ही बनाएगा इसके ऊपर, इसके नीचे कुछ भी रुकने का जरूरत नहीं है, मार्केट रुकेगा भी नहीं। नया कीर्तिमान नए शिखर पे और नई ऊंचाई पे आपको दिखाई देगा जो आज तक मार्केट छुआ नहीं है, मतलब पूरा ओवरऑल ऑल टाइम हाई को टच करना चाहेगा।
लेकिन कब ये स्टार्ट होगा, कब करेगा, तो देखिए अब जितना नियर, क्योंकि अब इधर जितना भी काम मार्केट को करना था वो ऑलरेडी कर चुका है। अब आप समझ लो कि या तो ट्यूसडे को हो जाएगा या वेडनेसडे को हो जाएगा, किसी दिन भी हो सकता है, ये किसी को नहीं पता। लेकिन आपको लेवल पता है कि किस लेवल से कैसा मोमेंटम करेगा, कहाँ पे एक रियल ब्रेकआउट देगा, कहाँ पे रियल ब्रेकआउट नहीं देगा, ये सब सारी चीज़ें अगर आपको पता है डेफिनेटली उस चीज़ को आप कैच कर पाएंगे। मैं तो यहाँ तक बोलता हूँ कि अगर आप ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन ये चीज़ें नहीं समझ पाते हो, या फिर आपको प्रॉब्लम होती है कि रियल ब्रेकआउट है या फिर फेक ब्रेकआउट है, कैसे आइडेंटिफाई करें, मैंने ऑलरेडी video बना चुका हूँ, मैंने कितने बार आप लोग को दिखा भी दिया हूँ। मैं फिर से अगर होता है तो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। ये चीज़ें मैंने कितने बार बताया है, ठीक है। आइडेंटिफाई फेक ब्रेकआउट, ये सब अगर आप देखेंगे तो रियली आपको वहाँ पे सारी चीज़ें देखने को मिले। देखिए नाइन ई एम ए मैंने यहाँ पे बताया था, ये भी स्कैल्पिंग के लिए बहुत अच्छा strategy है। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको फेक ब्रेक, ब्रेकआउट देखने के लिए यहाँ पे वीडियोज में चले जाने हैं, ठीक है। जैसे आप वीडियोज में जाएंगे थोड़ा सा नीचे करेंगे, यहाँ पे देखिए आइडेंटिफाई फेक ब्रेकआउट, मैंने यहाँ पे क्लियर रूप से इस video में समझाया हुआ है। इस video को देख लीजिए, आप कभी भी ट्रैप में फंसेंगे ही नहीं। जब भी मार्केट फेक ब्रेकआउट देगा तो वो चीज़ें आप जान जाओगे। और अभी तीन दिन तक मार्केट कंटिन्यू ऑफ है, तो चार्ट रीडिंग स्किल जो आज भी मैंने आप लोग को बताया था, इसमें ऑलरेडी मैंने न्यू जो शुरुआत किया है, टेन या अलेवन वीडियोज मैंने डाला है, उस न्यू वीडियोज को आप देखना स्टार्ट कीजिए। आपका चार्ट रीडिंग स्किल मतलब चार्ट को पढ़ने का तरीका सबसे बेहतरीन हो जाएगा और कभी ट्रैप में आप फंसेंगे नहीं, बहुत अच्छा प्रॉफिट वहां से बना के जाएंगे। गाइज आज के मार्केट के अकॉर्डिंग अगर आपने प्रॉफिट बनाया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि आज के मार्केट में कोई प्रॉफिट बनाया होगा। अगर आप रेंज मोमेंटम में यहाँ पे अगर आपने कॉल पिक कर लिया, अगर मार्केट में यहाँ पे आपने पुट पिक कर लिया, तभी मार्केट में थोड़ा सा प्रॉफिट यहाँ पे, और यहाँ से यहाँ पे अगर आपने कॉल पिक किया होगा तो वन वे मोमेंटम यहाँ से गेन हुआ होगा। लेकिन किसी की हिम्मत नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो सपोर्ट आप देख रहे हैं ना, ये सपोर्ट मामूली सपोर्ट नहीं है, सेवन डेज का सपोर्ट यहाँ पे है, जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, मेजर सपोर्ट है। जब तक इसको ब्रेकडाउन नहीं करता है यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाएगा। अगर आप रिस्क लेना पसंद करते हो, रिस्क आपको अच्छा लगता है, तब तो कोई बात नहीं है, आप इंटर कर सकते हैं सेल साइड में। लेकिन एज ए सेफ trader जब तक ये ब्रेकडाउन होता नहीं है तब तक गाइज यहाँ पे कुछ नहीं कहा जा सकता। मैंने भी आज भी आप लोग को बताया था, मैंने इस कैंडल को देखा कि इतना स्ट्रॉन्ग कैंडल, वो भी ये सेकंड कैंडल भी रेड कैंडल बनाते जा रहा है, क्लोजिंग भी रेड कैंडल में दिया है, तो मैंने यहाँ पे यहाँ पे एक्सपेक्टेशन लगा लिया था कि ये यहाँ पे डाउन साइड देगा।
अब अगर ये मेरे फेवर में नहीं गया या फिर ब्रेकडाउन नहीं किया तो मुझे वो भी पता है कि निकलना कहाँ पे है। अगर मैंने इंटर भी कर दिया तो निकलना भी मुझे पता है। तो वो चीज़ें अगर आप करना जानते हो तो आपके लिए रिस्क लेना कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो। लेकिन आपको पता नहीं है तो हमेशा आप सेफ साइड जाना चाहोगे। और मार्केट यहाँ से देखिए मतलब रिजेक्ट किया और रिजेक्ट के बाद देखो सर्टेन इस लेवल तक आया। अब यहाँ पे देखिए कंप्लीटली एक साइडवेज हो गया है मार्केट कंप्लीटली। अगर मैं यहाँ से एक ड्रॉ भी लाइन कर देता हूं तो ये वाली देखिए, इसको रेफरेंस लेवल आप मान सकते हैं। यहाँ पे क्या होगा, बॉक्स strategy के अकॉर्डिंग ये strategy काम कर जाएगा। और यहाँ पे अगर as a normal market open होता है, गैप अप या गैप डाउन नहीं होता है। लेकिन आपने कभी-कभी देखा होगा, जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ है, ओपन यहाँ पे हुआ है। कल भी देखो मार्केट यहाँ पे क्लोज हुआ है, ओपन यहाँ पे हुआ है, ठीक है। थोड़ा बहुत यहाँ पे ये सब बनाता है। तो यहाँ पे अगर क्लोज हुआ है, यहाँ पे ओपन होता है, यहाँ पे ओपन होता है, मैटर नहीं करेगा, ये उतना बड़ा गैप माना नहीं जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्लोज करके यहाँ पे ओपन हो जाए तब ये गैप अप माना जाएगा, ये प्योरली गैप अप माना जाएगा। फिर कंडीशन अलग हो जाएगा। यहां से कंडीशन क्या होगा, यहां पे ओपन होके हो सकता है यहां पे सपोर्ट ले अगेन ऐसे जाए, या फिर यहां पे हो जाता है तो ये सबसे बढ़िया है। इसको कोई भी पिक कर सकता है कि मार्केट थोड़ा देर टाइम स्पेंड करेगा, ऐसे ब्रेकआउट दे सकता है, या फिर यहां से ब्रेकडाउन दे सकता है सपोर्ट लेवल को। तो ये चीजें देखना है। लेकिन अगर आपको इसी तरीका से साइडवेज मार्केट देता, देता है, आप समझ लो कि इस रेंज में अगर trading करते हो तो लॉसेस की संभावना काफी ज्यादा है। एक्सपीरियंस है तो छोटा-छोटा स्काल्पिंग कर सकते हैं, छोटा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। यही एक आजकल का जो है ना, मतलब यहां पर जो आज सोल्यूशन मिल रहा है, प्रीवियस सेवन डेज की बात करूं तो एक सोल्यूशन यही है, छोटा-छोटा ट्रेड करके, एक छोटा स्काल्पिंग ट्रेड करके छोटा प्रॉफिट बनाना ही एक सोल्यूशन यहां पे बच गया है। अदरवाइज ना मार्केट trending होता है ना बड़ा प्रॉफिट कोई देके जाता है। इस चीजों को समझना पड़ेगा, अगर समझेंगे नहीं तो लॉसेस आप कंटिन्यू करते रहेंगे, कोई आपको बचा नहीं सकता मार्केट में। अब यहां पे देखिए ये nifty का चार्ट है, same as it is bank Nifty के जैसे ये भी बेचारा कुछ करेगा क्या, इसके पास भी कोई option नहीं है, बस उसी को फॉलो करते हुए जा रहा है। यहां पर देखो ये भी six to seven days already आप देखिए यहां पे ये चीजें कर चुका है। यहां पे क्या है, एक इस तरीका से रेंज बनाया हुआ है, इसको बोलते हैं चैनल, जो यहां पे असेंडिंग है। अगर मार्केट इस चैनल को ब्रेकडाउन कर देता है और साथ में इस सपोर्ट लेवल को, क्योंकि अगर ओनली चैनल ब्रेकडाउन करेगा, ऐसा तो कितने बार कर दिया, आज भी कर दिया, प्रीवियस डे भी लगभग कर चुका था, यहां भी कर चुका था, लेकिन ये सब सस्टेन कर पाया क्या, यहां से रिजेक्ट कर दिया, मतलब यहां पे ट्रैप किया सेलर्स को और मार्केट अगेन रिजेक्ट करके ऊपर चला गया। तो हमको यहां पे अगर ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन करता है या फिर इस चैनल को ब्रेकडाउन करता है, असेंडिंग चैनल को, तो यहां पे एक इंडिकेशन, सिर्फ हमको एक यहां पे इंफॉर्मेशन मिलेगा कि मार्केट ट्रेंड को चेंज कर रहा है अप साइड से डाउन साइड में। लेकिन वहीं पे अगर ये 300, 23,300 को ब्रेकडाउन कर देता है तो यहां से हमको श्योरिटी 110% मिल जाएगा और यहां से हम एक पैनिक सेलिंग देख सकते हैं। यहां से हमारा टारगेट देखिए, ये सारे टारगेट रहेगा, ठीक है।
लेकिन अगर मान के चलो कि मार्केट ऐसा नहीं करता है तो आप क्या करोगे? जैसा कि आज देखिए मार्केट यहाँ से ओपन हुआ और ये कैंडल देख के इतना स्ट्रॉन्ग कैंडल, एक ही कैंडल यहाँ पे सपोर्ट को भी टच कर रहा है, एक ही कैंडल यहाँ पे रेजिस्टेंस को भी टच कर रहा है। इस कैंडल में ट्रेड लेना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि अगर आप बिगनर्स हो या फिर न्यू trader हो तो इस कैंडल में, रनिंग कैंडल में ट्रेड लेना मुश्किल है। लेकिन वहीं पे आप अगर एक्सपीरियंस trader हो तो यहाँ पे आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, जैसा कि मैंने किया था। मैं इसी को देख के, banknifty को भी देख के, दोनों को देखा, तभी मुझे कॉन्फिडेंस आया कि आज रुकने वाला नहीं है, यहाँ से मार्केट कंटिन्यू डाउन साइड में जाएगा। लेकिन गाइस ये, ये सपोर्ट इतना भी ऐसा नहीं है कि ये आएगा मार्केट इसको ब्रेक डाउन कर देगा, ये इतना स्ट्रॉन्ग है ना, प्रीवियस सेवन डेज को होल्ड करके रखा है, तो इतना वीक तो नहीं होगा ना, तो इसीलिए यहाँ, यहाँ पे मार्केट आया, यहाँ से रिजेक्ट किया। अब सवाल आता है कि मार्केट इतने दिनों से जो ये रेंज मोमेंटम कर रहा है, क्या सब दिन ऐसा ही करेगा? देखिए ये वाला जो कैंडल स्टिक पैटर्न है मैंने आप लोग को नहीं बताया है, मैं video सेकंड पार्ट लाने वाला हूं। एक पार्ट मैंने ऑलरेडी बता चुका हूं, थ्री बेस्ट कैंडल स्टिक पैटर्न, वो भी मैं दिखा देता हूं। जो भी सारी चीजें करता हूं गाइज उसको कम से कम देखिए, अगर नहीं देखेंगे तो आपको कुछ नहीं होगा। मार्केट में आपने बहुत सारे कैंडल स्टिक पैटर्न देखा होगा, लेकिन जो मैं बता रहा हूं, जो मार्केट में काम करता है उन्हीं चीज पे मैं फोकस करता हूं। तो कम से कम ये जो कैंडल स्टिक पैटर्न है ये तो देख लीजिए, जो आपकी काम की चीजें हैं। तो ये तीन देख लीजिए, पार्ट टू इसका आएगा, ये बाइंग के लिए है, सेलिंग के लिए कैसे आएगा, कैसे करना है, कैसे वो नहीं करना है, वो सब सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये देखिए एक सेलिंग का पार्ट है जिसको बोलते हैं इन्वर्टेड हैमर, ये सबसे इफेक्टिव है अगर ये रेजिस्टेंस लेवल पे बनता है। देखिए एक कैंडल बना कैंडल स्टिक और यहाँ पे मार्केट को डाउन साइड लेके गया। अब उतना स्ट्रॉन्ग नहीं हुआ यहाँ पे सेलिंग, क्योंकि ये लास्ट टाइम था, मार्केट का क्लोजिंग का टाइम था। अब हो सकता है नेक्स्ट डे अगर यहीं पे मार्केट ओपन होता है और कंटिन्यू यहां से सेल साइड में आना स्टार्ट करता है, तो गाइज इस रेंज में तो मैं बोलूंगा अवॉइड करो। अगर ये कैंडलस्टिक पैटर्न आपको दिख भी रहा है तो गाइज यहां पे थोड़ा बहुत मुश्किल हो सकता है, इस रेंज में आप कुछ भी मत करो। लेकिन वहीं पे अगर 23,300 को ब्रेकडाउन कर देता है, यहां पे आप सेल कर सकते हैं। टारगेट आपको ये सारे देखने को मिल जाएगा। लेकिन गाइज मैंने जैसा कि banknifty में बताया कि बहुत बड़ा यहां पे कुछ होने वाला है, ऐसा ही आप nifty को भी समझो, क्योंकि इसमें भी सेम पैटर्न सेम चीजें प्रीवियस एक वीक से मार्केट फॉलो करते हुए आ रहा है। तो हमेशा सबको पता है कि मार्केट कभी भी ज्यादा दिन तक एक रेंज में नहीं रह सकता, तो ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगा और यहां पर अगर दिया तो इतना बड़ा मोमेंटम देगा जो सोचा भी नहीं होगा कोई, मतलब एक्सपेक्टेशन से बाहर देगा। तो यहां पर देखिए अब मैं आप लोग के लिए FINNIFTY का जो चार्ट है वो मैंने यहां पे लगा लिया है। देखो इसके चार्ट को भी मैं यहाँ पे इसको कंप्लीटली एक रेजिस्टेंस मान सकता था या फिर कंप्लीटली इसको एक सपोर्ट मान सकता था, ठीक है। लेकिन मैंने यहाँ पे इसलिए आप लोग को डिफरेंस दिखाया कि ये 370 और ये 450, ठीक है, ये टॉप का लेवल है यहाँ का।
अब यहाँ से यहाँ तक का अगर हम लोग सिर्फ रेंज देखते हैं तो ये 100 पॉइंट का रेंज है, ठीक है, 50 और मतलब 80 पॉइंट 70 पॉइंट का रेंज है। तो 70 पॉइंट गाइज कम थोड़ी ना होता है, बहुत ज़्यादा होता है। अगर हम एक तरह से यहाँ पे जिस तरीका से FINNIFTY, अ, मोमेंटम करता है उसके अकॉर्डिंग अगर देखते हैं तो ये बहुत बड़ा पॉइंट है। जैसे कि आप यहाँ से ले लो 250 का ये रेंज है और यहाँ पर देखो ये सेवन, अ, 370 है, 120, 150 पॉइंट का यहाँ पे, यहाँ से इतना ये पूरा होल डे का मोमेंटम है। तो ये स-, लगभग, अ, 70 टू 80 पॉइंट का है, तो ये भी कम नहीं है, इसीलिए मैंने इसको एक रेंज के अकॉर्डिंग देखा। और यहाँ पर देखो ये जो छोटा सा रेंज है, ऊपर में रेंज रेजिस्टेंस है, नीचे में मैंने सपोर्ट मान लिया है 370। अब यहाँ पे एक केसेस भी आता है, अगर मार्केट एज ए नॉर्मल यहाँ पे आता है, ओपन होता है और 370 को ब्रेकडाउन कर देता है, तो आपको क्या देखना है, सबसे पहले आपको देखना है banknifty और nifty, अगर वो दोनों भी सेल साइड में जा रहा है या फिर डाउन साइड का कोई भी वहां पे सेटअप बन रहा है या डाउन साइड इंडिकेट कर रहा है, तब जाके इसके ब्रेकडाउन पे आप लोग देखो रिस्की trader ओनली यहां पे कम क्वांटिटी से ट्राई कीजिए। ऐसे मैं बोलूंगा मार्केट ट्रैप करने की कोशिश करेगा, जैसा कि यहां पे कितने बार कर चुका है, यहां पे कर चुका है, तो ये सब चीजें देखना है। अगर रियल ब्रेकडाउन यहां पे देता है फिर भी मैं बोलूंगा क्वांटिटी कम रखिए, ओनली रिस्की trader इंटर कीजिए एज ए सेफ trader. ये वाला जो रेंज सपोर्ट दिख रहा है 4 टू 5 डेज से जिसको मार्केट होल्ड कर रहा है, इसको अगर ब्रेकडाउन करता है तो आप समझ लो कि यहां से पैनिक सेलिंग आना ही आना है, कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि यहां से अगर FINNIFTY यहां पे ब्रेकडाउन देता है, banknifty और nifty ऑलरेडी यहां पे कितने सारे लेवल को ट्रेवल कर चुके होंगे, तो आपको मोमेंटम एक जैसा मिलेगा, डायरेक्शन एक जैसा मिलेगा। और सेलिंग साइड में अगर तीन इंडेक्स एक साथ रहे तो गाइस इसको रोकना मुश्किल है, कोई रोक ही नहीं पाएगा। यहां से एब्सोल्युटली पैनिक सेलिंग आएगा, टारगेट आपको ये सारे देखने को मिल जाएगा। तो इसी तरीका से हम लोग देखेंगे प्रॉपर वे में। आज अगर आपने मार्केट से प्रॉफिट बनाया तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, लॉस भी बनाया तो लिखना, और मिस्टेक क्या क्या है वो भी लिखना। साथ में गाइज देखिए, मैं इस तरीका का लेवल आप लोग को live मार्केट में प्रोवाइड करता हूं। सारी चीजें मैंने कितने दिनों से ऐसे मार्केट में आप लोग को लॉसेस से बचाया है, कम से कम ट्रेड नहीं करने से सिखाया है, कहां पे इंटर करना है, कहां पे नहीं करना है, कैसा मार्केट है, सब कुछ आपको मैं एक बच्चे की तरह live मार्केट में फ्री में बताता हूं। अब ये सब सारी चीजें भी आप नहीं कर पाए तो, तो मेरा तो इसमें कोई गलती है नहीं, मेरा काम है आपको बताना, सब कुछ दिखाना, रास्ता दिखाना एक सही वे से, लेकिन आप लोग करते नहीं हो तो फिर आपकी गलती है। मैं फिर से बता देता हूं, लिंक मैं फ्री TELEGRAM चैनल का इस video के डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं, वहां से जाइए और मेरे लिंक से ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। बहुत सारे फेक चैनल है, ऐसा नहीं कि आप कुछ भी करके ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे ट्रैप हो जाना, स्कैम हो जाएगा आपके साथ, ऐसा नहीं करना है। मेरे लिंक से इस video के डिस्क्रिप्शन में है, डाल देता हूं, ज्वाइन कीजिए और live मार्केट की सारे अपडेट आपको मिलेंगे, उसका आप लोग बेनिफिट वहां से लीजिए।
और साथ में गाइज अगर आप प्रीमियम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो वहां पे आपको एक छोटा सा काम करना होगा, मेरे लिंक से डीमेट अकाउंट बना लीजिए और प्रीमियम ग्रुप में life time free of cost आप ऐड हो सकते हैं, जहां पे आपको मेरे साथ learning प्लस earning करने का मौका मिलेगा, वो भी विदाउट एनी कॉस्ट। तो गाइज आप सोच क्या रहे हैं, लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर सकते हैं। video पसंद आए तो video को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं इसी तरीका से एक नेक्स्ट video में। Thank you so much for your love and support.